नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कोशिका की संरचना या Cell structure के बारे में। तो कोशिका की संरचना आखिर किस प्रकार की होती है, इसमें कौन कौन से ऑर्गन्स हमें देखने को मिलते हैं और इन सारे ऑर्गन्स के क्या क्या नाम होते हैं। जैसे कि आप बहुत सारे नाम यहाँ पर देख पा रहे हैं, कोशिका भित्ति, Endoplasmic Reticulum, और इन सब के क्या कार्य होते हैं और अपने कार्यों को ये किस तरीके से परफॉर्म करते हैं, इन्हीं सभी बिंदुओं पर आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो चलिए चीज़ों को एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले मैं आपको इन दोनों इमेजेस के बारे में बता दूं तो ये वाली जो इमेज आप देख पा रहे हैं ये एक एनिमल सेल की इमेज है और ये वाली इमेज आप देख पा रहे हैं ये एक प्लांट सेल की इमेज है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कोशिका के सबसे पहले ऑर्गन की, जो है Cell wall या कोशिका भित्ति। Cell wall या कोशिका भित्ति जो होती है वो किसी भी कोशिका का सबसे बाहर का हिस्सा होती है। जैसे इस वाले इमेज की अगर बात करें तो ये वाला स्ट्रक्चर जो आप देख रहे हैं, जो एक दीवार के जैसा आपको दिख रहा है, ये होता है Cell wall, ठीक है। और ये केवल और केवल प्लांट सेल में ही आपको देखने को मिलती है, किसी भी एनिमल सेल में आपको कोई भी Cell wall देखने को नहीं मिलती है। और प्लांट सेल में जो Cell wall होती है वो बनी होती है सेलुलोज से, ठीक है। ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि अलग अलग जीवों की जो कोशिकाएं होती है उनमें जो Cell wall पाई जाती है वो अलग अलग पदार्थों की बनी होती है। बैक्टीरिया, फंगस, प्लांट्स, इन सब में जो Cell wall होती है वो अलग अलग पदार्थों की बनी होती है। अब बात करें इसके नेचर की, तो कोशिका भित्ति या Cell wall जो होती है वो अर्धपारगम्य होती है। अर्धपारगम्य का मतलब क्या होता है? मतलब ये कुछ सिलेक्टेड चीजों को ही कोशिका से बाहर आने देगी और कुछ सिलेक्टेड चीजों को ही कोशिका के अंदर आने देगी। अब हम बात करते हैं दूसरे ऑर्गन की, जो होता है Cell Membrane या कोशिका झिल्ली। देखिए अभी हमने इस वाले पार्ट को डिस्कस किया था, तो ये क्या था? ये था Cell wall. इसी के नीचे एक पतला स्ट्रक्चर पाया जाता है, यहाँ पर वो सारी कोशिका के चारों ओर पाया जाता है, उसको हम बोलते हैं कोशिका झिल्ली या Cell Membrane. इसके नेचर की बात करें तो इसका नेचर भी Cell wall के जैसा ही होता है। ये भी अर्धपारगम्य या सेमी परमिएबल होती है। मतलब वही है इसका भी कि ये भी कुछ सिलेक्टेड चीजों को ही कोशिका के अंदर जाने देगी और कुछ सिलेक्टेड चीजों को ही कोशिका से बाहर आने देगी। अब कुछ सिलेक्टेड चीजों को ही अंदर और बाहर आने जाने से रोककर ये क्या करती है, ये करती है यहाँ पर जो आयनिक कॉन्सेंट्रेशन होता है उसको ये मेंटेन करके रखती है। मतलब किसी भी कोशिका के अंदर जो भी लिक्विड होता है उसमें जो आयंस होते हैं उनका एक फिक्स कंसंट्रेशन होता है, उससे कम या ज़्यादा आयंस होने पर ये कोशिका के लिए हानिकारक होते हैं। तो Cell Membrane का एक काम होता है कि वो कुछ सिलेक्टेड चीज़ों को ही अंदर आने दे और कुछ सिलेक्टेड चीज़ों को ही बाहर आने दे, और इस प्रकार से जो आयनों का कंसंट्रेशन है उसको ये मेंटेन करके रखे। और बात करें इसके बिल्ड मटेरियल की, तो जो Cell Membrane होती है वो बनी होती है लिपिड और प्रोटीन से, ठीक है। लिपिड और प्रोटीन से मिलकर Cell Membrane बनती है। अब हम बात करते हैं केंद्रक या न्यूक्लियस की। तो केंद्रक या न्यूक्लियस जो होता है वो सारी कोशिकीय क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र होता है, कंट्रोल रूम होता है। मतलब कोशिका में जो भी फंक्शंस होते हैं, जो भी कार्य होते हैं, उन सारी क्रियाओं को कंट्रोल करता है केंद्रक या न्यूक्लियस। इसके खोज करता है रॉबर्ट ब्राउन, ठीक है। रॉबर्ट ब्राउन ने इसकी खोज की थी। बात करें कोशिका की खोज की, तो कोशिका की खोज की थी रॉबर्ट हुक ने।
अब केंद्रक को आनुवांशिक पदार्थ का स्टोर हाउस कहा जाता है। आनुवांशिक पदार्थ का स्टोर हाउस से मतलब ये है, मतलब किसी भी जीव में जो जेनेटिक मटेरियल होता है जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक जाता है, उसको स्टोर करके रखने का काम होता है केंद्रक का। ठीक है, केंद्रक में ही वो सारी इंफॉर्मेशन स्टोर होती है। बात करें केंद्रक के अंदर क्या क्या देखने को मिलता है, तो केंद्रक के अंदर हमें केंद्रक द्रव या न्यूक्लियोप्लाज्म जिसको बोलते हैं और केंद्रिका देखने को मिलती है। जैसे ये वाला स्ट्रक्चर है, ये है हमारा केंद्रक। ठीक है, इस केंद्रक के भी आप सेंटर में अगर देखेंगे तो एक गोलाकार संरचना आपको देखने को मिली है, वो संरचना कहलाती है केंद्रिका या न्यूक्लियस। और इसके चारों तरफ एक लिक्विड देखने को मिलता है, उस लिक्विड को हम बोलते हैं न्यूक्लियोप्लाज्म। जैसे इस वाले स्ट्रक्चर में देखें तो ये वाला पार्ट है केंद्रिका और इसके आसपास जो लिक्विड देखने को मिल रहा है वो है न्यूक्लियोप्लाज्म या केंद्रक द्रव्य। अब हम बात करते हैं कोशिका द्रव्य Cytoplasm की। तो अभी हमने डिस्कस किया था कोशिका के चारों तरफ कोशिका झिल्ली पाई जाती है, तो उस कोशिका झिल्ली से लेकर केंद्रक तक एक गाढ़ा लिक्विड हमें देखने को मिलता है, उस गाढ़े लिक्विड को ही हम बोलते हैं कोशिका द्रव्य या Cytoplasm. ये सारी कोशिका में फैला होता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं सारी कोशिका में हमें एक लिक्विड देखने को मिलता है, उसी को हम बोलते हैं Cytoplasm. अब बात करें इसके कॉम्पोजिशन की, तो जो कोशिका द्रव्य होता है वो कुछ कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थों से मिलकर बनता है। कार्बनिक पदार्थों की बात करें तो उसमें हमें कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन वगैरह देखने को मिलते हैं और अकार्बनिक पदार्थों में हमें जल, खनिज, लवण, मिनरल्स, ये सारी चीजें देखने को मिलती है। अब बात करें इसके कार्य की कि इसका क्या इंपॉर्टेंस है, तो कोशिका में जितनी भी महत्वपूर्ण क्रियाएं होती है वो सारी की सारी क्रियाएं Cytoplasm या कोशिका द्रव्य में ही संपन्न होती है। और इसका एक कार्य और है कि कोशिका को एक निश्चित आकार प्रदान करता है, उसका जो शेप होता है उसको एक स्टेबिलिटी प्रदान करता है। अब ये हमने डिस्कस किया Cytoplasm, और इससे पहले हमने हमने डिस्कस किया था ये वाला पार्ट जो केंद्रक में देखने को मिल रहा था, इसको बोला था हमने न्यूक्लियोप्लाज्म। अब हम बात करते हैं जीवद्रव्य या protoplasm की। तो जीवद्रव्य या protoplasm ये होता है कि जो अभी हमने डिस्कस किया था Cytoplasm और एक और डिस्कस किया था न्यूक्लियोप्लाज्म, इन दोनों को अगर एक साथ मिला दें तो उसको हम बोलते हैं जीवद्रव्य, जीवद्रव्य या protoplasm. और ये जीवद्रव्य जो होता है ये जीवन का भौतिक आधार होता है, फिजिकल बेस होता है। ठीक है, बहुत बार ये क्वेश्चन आ चुका है परीक्षाओं में कि जीवन का भौतिक आधार या फिजिकल बेस क्या होता है। वहां पे आपको न्यूक्लियोप्लाज्म देखने को मिलेगा, Cytoplasm भी देखने को मिलेगा, बट आपको वहां पर ध्यान रखना है कि इसका आंसर क्या है, protoplasm, protoplasm या जीवद्रव्य। अब हम बात करते हैं Endoplasmic Reticulum की। तो Endoplasmic Reticulum या अंतःप्रद्रव्य जालिका जो होती है ये नलिकाओं और चपटी थैलियों का एक जाल होता है। जो स्ट्रक्चर आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये वाला जो स्ट्रक्चर है इसको हम बोलते हैं Endoplasmic Reticulum. Endoplasmic reticulum दो प्रकार की होती है, एक होती है चिकनी या स्मूथ Endoplasmic Reticulum और एक होती है खुरदुरी या रफ सरफेस Endoplasmic Reticulum.
अब चिकनी Endoplasmic Reticulum होती है वो तो नॉर्मल होती है, बट जो खुरदुरी या रफ सरफेस होती है, ये रफ सरफेस इसलिए होती है क्योंकि इन Endoplasmic Reticulum के ऊपर ऐसे डॉट डॉट के रूप में राइबोसोम्स पाए जाते हैं। राइबोसोम का संश्लेषण भी यहीं पर होता है, ठीक है, और प्रोटीन का निर्माण भी यहीं पर होता है। अब हम बात करते हैं गोल्जी का या गोल्जी कॉम्प्लेक्स की। तो गोल्जी का या गोल्जी कॉम्प्लेक्स जो होता है वो कोशिकीय पदार्थ मतलब कोशिका के जो ऑर्गन्स होते हैं उनके मैन्युफैक्चर, स्टोरेज और उनके ट्रांसपोर्टेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। ये वाला जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं, ये वाला स्ट्रक्चर कहलाता है गोल्जी कॉम्प्लेक्स या Golgi body, और ये मैन्युफैक्चर, स्टोरेज और ट्रांसपोर्टेशन के लिए जिम्मेदार है, इसलिए इसको यूकैरियोटिक कोशिकाओं का मैन्युफैक्चरिंग एंड शिपिंग सेंटर कहा जाता है। अब बात करें इसकी सिंगल यूनिट की, इसमें आपको ऐसी अर्धवृत्ताकार थैली जैसी स्ट्रक्चर देखने को मिल रही है, ठीक है, ये वाली एक सिंगल यूनिट, ये वाली एक सिंगल यूनिट, उनको हम कहते हैं सिस्टर्नी, ठीक है। अब हम बात करते हैं लाइसोसोम की। तो लाइसोसोम जो है वो और कुछ भी नहीं है, ये एक झिल्ली युक्त थैलियां है, ठीक है। ये वाले स्ट्रक्चर जो आप देख पा रहे हैं, जो ऐसी गोलाकार संरचना आपको दिखाई दे रही है, ये होते हैं लाइसोसोम। और इनके और इनका स्ट्रक्चर सिर्फ इतना सा होता है कि इनके आसपास एक झिल्ली होती है और उसके अंदर आपको एंजाइम देखने को मिलते हैं, और वो जो एंजाइम होते हैं उनका जो नेचर होता है वो एसिडिक नेचर होता है। और इसका कार्य ये होता है कि जो इसके अंदर एंजाइम देखने को मिल रहे हैं उन एंजाइम की सहायता से जो भी कोशिका के अंदर मैक्रोमोलिक्यूल्स देखने को मिलते हैं उनका ये पाचन करे, उनके पाचन करने की पावर इसके पास होती है। अब इसको कोशिका की आत्महत्या की थैली कहा जाता है। देखिए इस पॉइंट को समझते हैं। इसको कोशिका की आत्महत्या की थैली इसलिए कहा जाता है क्योंकि अभी हमने डिस्कस किया कि इसके अंदर बहुत सारे एसिडिक एंजाइम देखने को मिल रहे हैं। अब किसी न किसी कारण से या बाय एक्सीडेंट अगर ये थैली फट जाती है या झिल्लियां फट जाती है तो इसके अंदर जितने भी एंजाइम होंगे वो कोशिका के अंदर ही रिलीज हो जाएंगे और उससे क्या होगा, उससे कोशिका के ऑर्गन्स डैमेज हो जाएंगे और उससे कोशिका की डेथ हो जाएगी। तो इसलिए इसको कोशिका की आत्महत्या की थैली कहा जाता है। और इसका कार्य क्या होता है, अभी हमने डिस्कस किया था, अंतःकोशिकी पाचन और मृत कोशिकाओं का निवारण। मतलब अगर जैसे कोई कोशिका की डेथ हो गई है और वो कार्य करने में सक्षम नहीं है तो ये लाइसोसोम की थैली जो होती है ये अपने आप फट जाती है और इस प्रकार ये जो मरी हुई कोशिका होती है उसको ये डाइजेस्ट कर देती है। और कोशिका के अंदर जो ऑर्गन्स होते हैं उनमें से भी अगर कोई खराब हो गया है और काम करने में सक्षम नहीं है तो उसको भी ये अपने एंजाइम्स की सहायता से डाइजेस्ट कर देती है। अब हम बात करते हैं mitochondria की, ठीक है। सेल ऑर्गन्स में सबसे फेमस है mitochondria, चुनाव लड़े तो जीत भी सकता है, इतना फेमस है, ठीक है। तो कोशिका के पाचन तंत्र के रूप में mitochondria कार्य करता है, मतलब कोशिका में जो भी डाइजेशन होगा वो mitochondria के अंतर्गत ही होगा और कोशिकीय श्वसन या सेलुलर रेस्पिरेशन की जो अनेक क्रियाएं होती है वो इसी के अंदर संपन्न होती है। ये वाले स्ट्रक्चर जो आपको दिखाई दे रहे हैं, ये वाले स्ट्रक्चर ये वाले स्ट्रक्चर कहलाते हैं mitochondria. बात करें इसकी खोज की, तो इसकी खोज की थी अल्टमैन ने, बट अल्टमैन ने इसको mitochondria नहीं कहा था, अल्टमैन ने इसको नाम दिया था बायोप्लास्ट। और इसका जो वर्तमान नाम है mitochondria, जिस नाम से हम सभी इसको जानते हैं, वो नाम इसको दिया था बेंडा ने, ठीक है, बेंडा नामक वैज्ञानिक ने इसको नाम दिया था। तो ये दोनों के दोनों फैक्ट काफी इंपॉर्टेंट है, खोज वाला भी और नामकरण वाला भी, दोनों ही आपको ध्यान रखना है, दोनों ही परीक्षाओं में कई बार पूछे जा चुके हैं।
अब बात करें इसके आकार की, तो इसका कोई परमानेंट शेप नहीं होता है। जो भी इसका आकार होता है वो परिवर्तनशील होता है, वो बदलता रहता है। ये रोड शेप में भी हो सकता है, फिलामेंट शेप में भी हो सकता है, गोल भी हो सकता है, मतलब किसी भी आकार का mitochondria हो सकता है। अब बात करें सबसे फेमस फैक्ट जो आप सभी को याद ही होगा कि इसको power house of the cell कहा जाता है, क्योंकि कोशिका के अंदर जो भी डाइजेशन होता है वो इसी के अंदर होता है। तो ऑब्वियस सी बात है कि जो भी एनर्जी रिलीज होगी, जो भी पावर रिलीज होगी, वो इसी के द्वारा रिलीज होगी, इसलिए इसको power house of the cell या कोशिका का ऊर्जा गृह कहा जाता है। अब हम बात करते हैं रसधानियां या रिक्तिकाओं की, जिनको इंग्लिश में हम Vacuoles बोलते हैं। Vacuoles और कुछ भी नहीं है, ये कुछ खाली स्थान है। ये कुछ इस तरह के स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलते हैं एनिमल सेल में, और प्लांट सेल में कुछ इस तरह के स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलते हैं। इनका कार्य होता है कि कोशिका के जो भी अपशिष्ट पदार्थ होते हैं या फिर जो भी पोषण पदार्थ होते हैं उनके स्टोरेज सेंटर के रूप में ये कार्य करती है। और ये प्लांट और एनिमल सेल दोनों में मिलती है, बट फर्क ये होता है कि जो भी एनिमल सेल होती है उसमें जो Vacuoles देखने को मिलती है वो छोटी देखने को मिलती है और इनकी संख्या ज्यादा होती है, मतलब साइज छोटा होगा और संख्या ज्यादा होगी। और प्लांट सेल में जो Vacuoles देखने को मिल रही है उसका साइज काफी बड़ा होता है पर उसकी संख्या कम होती है। कभी कभी तो सिर्फ एक ही वैक्यूल हमें प्लांट सेल में देखने को मिलती है। अब बात करें इसके आवरण की, तो जो भी वैक्यूल होती है इसके चारों तरफ एक झिल्ली पाई जाती है और वो झिल्ली बनी होती है टोनोप्लास्ट की। ठीक है, प्लांट सेल हो चाहे एनिमल सेल हो, दोनों ही Vacuoles में चारों तरफ एक झिल्ली पाई जाएगी और वो झिल्ली बनी होती है टोनोप्लास्ट की। अब हम बात करते हैं सबसे आखिरी सेल ऑर्गन की, जो है तारककाय Centrosome. तारककाय Centrosome की बात करें तो ये बेलनाकार स्ट्रक्चर होते हैं। ठीक है, ये वाले स्ट्रक्चर जो आपको दिखाई दे रहे हैं ये होते हैं Centrosome या तारककाय। अब इनका मुख्य कार्य ये होता है कि जो भी प्रोटीन नालिकाएं होती है कोशिका में, माइक्रोट्यूबुल्स जिनको बोलते हैं, उनको संगठित करके रखे और जो कोशिकी कंकाल है उसको स्थिरता प्रदान करे। जैसा कि हमको पता है कि जो भी स्केलेटन या कंकाल होते हैं वो प्रोटीन के बने होते हैं, तो जो भी प्रोटीन नलिकाएं इधर उधर बिखरी हुई होती है उनको ये संगठित करके रखता है और कोशिका का जो कंकाल होता है, जो स्केलेटन होता है, उसको ये स्थिर संरचना प्रदान करता है। तो ये था दोस्तों हमारा सेल ऑर्गन से रिलेटेड वीडियो। उम्मीद करते हैं जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक और कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि ऐसे ही वीडियो जब भी हम अपलोड करें तो उनके नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए, अपना ख्याल रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद।